Hello friends, welcome to this new video. और आज की इस वीडियो में हम जो है हमारी python की डेटा स्ट्रक्चर्स वन की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए टपल्स को डिलीट करना सीखेंगे। और इस tuple को डिलीट करने के लिए हमें एक बहुत ही सिंपल चीज़ का ध्यान रखना होता है, जो कि मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ कि tuples are immutable. Immutable का मतलब होता है कि हम किसी भी इंडेक्स पे जो वैल्यू है उनको चेंज नहीं कर सकते, यानी जिसकी वैल्यूज को हम चेंज नहीं कर सकते उसे हम बोलते हैं इम्यूटेबल। तो tuple जो है हमारा इम्यूटेबल होता है। इस चीज़ का हमें यहाँ पे इकलौती बात का ध्यान रख। तो हमारे टपल्स को डिलीट करने के लिए हमें यहाँ पे एक स्टेटमेंट का ध्यान रखना है कि the del statement of Python is used to delete elements and objects, but as you know that tuples are immutable, which also means that individual elements of tuple cannot be deleted. तो जैसे कि मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया था कि tuples इम्यूटेबल होते हैं, यानी हम उसके पर्टिकुलर वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। तो हमारा डिलीट करने का tuple को जो प्रोसेस है वो सिंपल है कि एक del कीवर्ड का हम यूज करेंगे, जिसके अंदर हम हमारे tuple का नेम पास करेंगे जो हमारे एलिमेंट्स को या tuple को स्टोर करता है, और सिंपली एंटर प्रेस कर देंगे और हमारा tuple जो है ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। यानी कि सिंपल इस del कीवर्ड की हेल्प से जो है हम हमारे टपल्स को डिलीट कर सकते हैं। और यही चीज यहाँ पे स्टेटमेंट में प्रोवाइड की गई है। सपोज अगर मैं यहाँ पे ट्राई करता हूँ del टी ऑफ वन, यहाँ पे टी मेरा tuple का नाम है और उसके मैं किसी फर्स्ट इंडेक्स पे जो वैल्यू है उसे डिलीट करने की कोशिश करता हूँ, तो मेरा python का जो इंटरप्रेटर है वो मुझे एरर देगा। अब जो एक चीज आती है कि हम इसका क्या सिंटेक्स फॉलो करें कि हमारा कंप्लीट tuple डिलीट हो जाए। तो कंप्लीट tuple को डिलीट करने के लिए जैसा भी हमने पढ़ा था कि del स्टेटमेंट का यूज होगा और उसका सिंटेक्स कुछ इस तरीके से होगा del, और उसके बाद हम सिर्फ एक tuple का नेम लिख देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, जिससे ऑटोमेटिकली हमारा tuple जो है डिलीट हो जाएगा। तो ये थी हमारी एक बेसिक स्लाइड जिसके अंदर हमने tuple को डिलीट करने के बारे में पढ़ा। तो चलिए अब क्या करेंगे, प्रैक्टिकल इस चीज़ को अप्लाई करके देखते हैं हमारे python के आईडीएलई एनवायरनमेंट। तो सिंपली मैं हमारे python के आईडीएलई एनवायरनमेंट पर आ चुका हूँ। सबसे पहले अब मैं यहाँ पे एक tuple क्रिएट करूँगा। तो मैंने टी यू पी वन के नाम से एक tuple क्रिएट किया, जिसके अंदर मैंने मेरे एलिमेंट रखे one two five A B C नाम का एक मैंने यहाँ पे एलिमेंट डाल दिया। अब मैं इस अगर tuple को प्रेजेंट कराता हूँ, यानी कि प्रिंट कराता हूँ, तो मेरे जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सभी यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि tuple म्यूटेबल होते हैं या नहीं। जैसे कि हमने स्लाइड्स में पढ़ा था कि tuple इम्यूटेबल होते हैं। तो सबसे पहले इसकी म्यूटेबिलिटी चेक करने के लिए मैं इसके किसी एक एलिमेंट को प्रिंट कराऊंगा। तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, tuple नेम ही जो है गलत यहाँ पे टाइप कर, सो टप वन के अगर मैं फर्स्ट को प्रिंट कराता हूँ तो मेरा एलिमेंट तो प्रिंट हो जाएगा, लेकिन उसमें मॉडिफिकेशंस मैं नहीं कर सकता। तो सपोज मैं इस tuple को डिलीट करने की कोशिश करता हूँ del टप वन के फर्स्ट इंडेक्स के एलिमेंट को, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मुझे एरर मिल रहा है because tuple object does not support item deletion, यानी कि ये इम्यूटेबल होते हैं। लेकिन अब मुझे इस कंप्लीट tuple को डिलीट करना है, तो उसके लिए मैं सिंपली कीवर्ड का यूज करूंगा del, और tuple का नेम लिख दूंगा और सिंपली एंटर प्रेस कर दूंगा। इससे हमें आउटपुट में कुछ नहीं मिलेगा, बट नेक्स्ट टाइम जब भी मैं उस tuple को प्रिंट कराऊंगा तो वो tuple नॉट डिफाइंड आएगा, यानी कि वो ऑटोमेटिकली हमारी python शेल से डिलीट हो चुका है। अब बात आती है कि हम किसी tuple के अंदर वैल्यूज को मॉडिफाई कैसे करेंगे। तो वैल्यू को मॉडिफाई करने के लिए मुझे अगेन उसी नाम का एक tuple बनाना पड़ेगा, या फिर हम किसी भी नाम का tuple बना सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे एक वेरिएबल्स होते हैं जो कि फ्री टू यूजर होते हैं, वो जिस भी नेम का बनाना चाहे वो बना सकते हैं। तो सिंपली अगर मुझे मॉडिफिकेशंस करनी है वन टू फाइव और मैं चाहता हूँ कि ए बी सी की जगह मेरा आपकी बार आए बी सी डी ई, तो उसके लिए मुझे पूरा tuple दोबारा से क्रिएट करना। और अगर मुझे अब इसे भी डिलीट करना है तो हम सिंपल अगेन क्या करेंगे, हमारी del कीवर्ड का यूज़ करेंगे और एंटर इट कर देंगे, जिससे जो है हमारा tuple ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा।